हेलो दोस्तो प्रकाश हिंदी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं करूंगा अन्बॉक्सिंग और हैंस रिवूग हुआवे के नए स्मार्टफोन का जिसका नाम है ऑनर 6x तो बॉक्स इसका कुछ ऐसा दिखता है और बॉक्स दिखने में काफी अच्छा है और बॉक्स के उपर आपको इस स्मार्टफोन का कुछ बेसिक इंफरमेशन मिल जाएगा अगर आप चाहें तो आप वीडियो को यहां पर रोक के इसके उपर की इंफरमेशन को पढ़ सकते ह है दोस्तो बॉक्स ओपन करते हैं सबसे पहले आपको मिलता है इसमें honor 6x स्मार्टफोन फिलाल हम इसे साइड में रख देते और चकर लेते बॉक्स में आपको क्या-क्या पंतेंट मिलता है तो सबसे पहले आपको यहां पर मिलेगा कुछ डॉक्यमेंटेशन जिसमें इसकी वारेंटी काड तो हम इसके वारेंटी की कुछ information चेक कर लेते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपको इस smartphone में मिलता है 12 प्लस 3 मेना का warranty यानि कि आपको 15 मेना का warranty स्मार्टफोन के उपर मिलेगा साथी में आपको इसके डेटा केबल के उपर मिलेगा तीन मेना का warranty और बैटरी और चार्जर पर आपको मिलता है इसके बाद आपको इस बॉक्स में मिलता एक सिम ट्रे एजेक्टर एक एक micro USB केबल तो यहां पर सी टाइप नहीं दिया गया और इसकी क्वालिटी ठीक टाक है और इसमें आपको मिलता चार्जर जो 5 वोल्ल 2 एंपियर का है तो फार चार्जर आपको नहीं दिया गया यहां पर नहीं आपको स्मार्टफोन में फार चार्जिंग की टेक्नोलिजी देखने के मिलेगा तो यह तो दोस्तों बॉक्स का कंटेंट अब हम चेक कर रहेते स्मार्टफोन को तो पहले मैं इसका यह कवर ओपन कर लेता हूं तो कवर ओपन करते हैं सबसे पहला आप नोटीस करेंगे इसका सार वैल्यू जो है 0.91 वाट पर केजी तो जो भी स्टैंडेड है उसके हिसाब से ही है दोस्तों अगर फोन के डिजाइन के बारे में बात करें तो यहां पर आपको मिलता है मेटल यूनिबोडी डिजाइन का इसका वेट 172 filme का तो थिकनेस के इसाब से फोन बहुत ही पतला है जिससे बहुत ही शञिम फोन दिखता है और इसका वेट 162 कहने बहुत हैं और इसका वेट 160 लुगारम होने के की बावच्छों पर एसा हमें लगता-वारी है तो वेड यह किया गया वहावे ने वह बहुत ही अच्छा किया गया है तो डिजाइन और बिल्ट क्वालिटी के मामने में हुआवे ने यहां पर बहुत ही अच्छा काम किया है दोसों फोन की फिजिकल ओवर्विव के बारे में अगर बात करें तो यहां पर सामने के तरफ आपको मिलता है 5.5 फॉल एज़ी स्क्रीन जो कि एक IPC LCD ग्रेट का पैनल है और यहां पर आपको 403 का PPI देंसिटी देखने के मिलेगा 2.5D का कर्व ग्लास इसके उपर दिया गया है दोस्तों उपर के तरफ आपको यहां पर मिलता है इसका earpiece, proximity और ambit light sensor, led notification और यहां पर आपको मिलेगा इसका selfie camera जो है 8 Megapixel का यह 8 Megapixel एक fix focus camera जिसे आप HD recording कर सकते है तो यहां पर Full HD recording और 4K recording missing है नीचे के तरफ आपको यहां मिलता honor की branding और navigation की आपको on screen मिलेगा दोस्तों के right side में आपको उपर के तरफ मिलता volume rocker और ठीक उसके नीचे आपको मिलेगा power on and off button button plastic के बनाए गये हैं लेकिन अच्छा tactile feel देते हैं left side में आपको मिलेगा इसका hybrid SIM tray जिसमें आप 2 nano SIM लगा सकते हैं या फिर आप लगा सकते हैं एक nano SIM और 256 GB तक का SD card अगर आप किसी भी सूरत में दो SIM और SD card लगाना चाहते हैं तो यह phone आपके लिए नहीं है दोस्तों उपर के तरफ आपको मिलेगा 3.5 mm का audio jack और इसका secondary microphone नीचे के तरफ दो grill दिये गए हैं जिसमें एक है इसका loudspeaker और दूसरा इसका primary microphone और बीच में आपको मिलता इसका micro USB port data syncing और charging के लिए दोसरों पीछे के तरफ आपको मिलेगा इस phone का main USB जो है इसका dual camera setup जिसमें से पहला camera है 12 megapixel का जो auto focus technology के साथ आता है और यह full HD recording कर सकता है देकिन यहां पर 4K recording missing है ठीक इसके नीचे दिया गया 2 megapixel का camera जो picture में depth को capture करता है जिससे आप एक बहुती बहुती ब इसके side में यहां पे आपको दिया गया single tone LED flash और camera setup के नीचे आपको मिलता है इसका fingerprint scanner जो 0.3 second में इस phone को unlock कर देता है पोन के नीचे यहां पे आपको मिलता है honor की branding और कुछ information दोस्तों फोन में performance के लिए इसमें Huawei का खुद का processor लगाया गया है यह chipset है high silicon Kirin 655 जो कि एक octocore processor है और इसमें पहले के 4 core clock होते है 2.1 GHz और बाकी के 4 core clock होते है 1.7 GHz और इसमें बनाया गया है Cortex A53 architecture के base पर यहां पे आपको gaming ले मिलेगा इसमें GPU Mali का T830 MP2 जिससे जो भी आपको games मिलता है play store में आपको सभी games को अपने phone में download करके बहुत ही आराम से खेल सकते हैं हो सकता है कुछ बहुत ही high graphics intensity game में कुछ lag या फिर कुछ frame drops आपको शायद देखने के लिए मिल जाए तो ऐसे में आपको जो setting है उसको high chill से कम करके medium या फिर low में करना पड़ेगा उसके बहुत ही आराम से आप इसमें games खेल पाएंगे दोस्तों फोन को जगाय रखने के लिए इसमें दिया गया बैटरी 3340 mh की और वह ने ऐसा बताया कि अगर आप heavy user है तो भी आपको बहुत ही आराम से एक से भी ज्यादा दिन का backup इससे मिल जाएगा दोस्तों यह स्मार्टफोन में आपको मिलेगा 3GB के और इसकी प्राइज़िंग है 12999 रुपे इसमें आपको और एक बेरेंट में मिलेगा जिसकी प्राइजिंग है 15999 रूपे जिसमें आपको मिलेगा 4 GB के रहाम और 64 GB के इंटर्ने मेमरी तो आप अपने चूसेर के हिसाफ से कर सकते हैं कि आपको को सा वीरेंट खरीडना है तो दोस्तों मैंने फोन को बूक़ पूट कर लिए और सेटब भी कर लिए तो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि फोन को पूट करती आपको कितना जीबी या राइस में फ्री मिलता है तो अब देख सकते हैं out of 3GB आपको 1.65 GB फ्री मिलेगा और अगर हम स्टोरेज के बारे में बात करें तो आपको यहां पर फ्री मिलता है ट्वंटी टू पॉइंट सेवेंट सिक्स जी भी अब इसके आंड्रोइड वर्शन भी एक बार चेक कर लेते हैं जिसके लिए हमें जाना पड़ेगा सेटिंग में और उसके बा वर्शन 4.1 और वावे ने ऐसा एनॉंस किया है कि बहुत ही जल्दी वह स्मार्ट फोन को नोगट का अपडेट देने वाले तो यह बहुत ही अच्छी बात है तो फिलार हमें इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा दोस्तों अगर मैं फर्स्ट इंप्रेशन के बारे में ब प्रोडेक्शन बहुत ही अच्छा है तो डेफिनिटी युवाई के मामले में और स्क्रीन क्वालिटी के मामले में वावे ने यहां पर बहुत ही अच्छा काम किया है दोस्तेज में आपको बहुत सारे प्री इंस्टॉल एप मिल जाएंगे अगर आप चाहे तो उन्हें को प्री इंस्टॉल मिलेगा ओटीजी सपोर्ट भी यह स्मार्टफोन करता है आपको यहां पर आयार ब्लास्टर और फार चारिंग ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सब्सक्राइब करने के बाद सबसे पहले आपको कुछ ऐसा इसका इंटर्फेस दिखेगा अगर आप राइट से स्वाइब करते हैं तो आपको यह ले जाएगा सेटिंग में तो वहां से आप इस कामरा की कुछ setting कर सकते हैं और अगर्डरा फ्लेट से नाइट शाट, पैनोरोमा, ब्यूटी वीडियो, HDR, तो यह सब मोट्व का आप यूज करके आप बहुत ही अच्छा फोटो इस कामरा से आप कीच सकते हैं, बहुत ही बहतरीन वीडियो भी आप इससे बना सकते हैं, दोस्तों इसका शटल स्पीड बहुत ही अच्छा है, बहु इस कामरा का कंप्लीट रिव्यू करके अलग से उसका वीडियो बहुत ही पोस्ट कर दूंगा, तो आप जुड़े रही है हमारे चैनल से, तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, उमीद करता हो कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको यह वीडियो में तब तक लिए खुश रही है, जैहिन वंदे मात्रा